हेलो दोस्तों स्वागत है आपका एक और नहीं वीडियो में इस वीडियो आपको बताऊंगा कि आप कैसे anti-malware service executable के high CPU usage को fix कर सकते हैं और साथ ही साथ इसको कैसे आप turn off कर सकते हैं permanently सबसे पहले आपको जाना है search बार पे और यहाँ पर type करना है आपको settings देन आपको settings पे जाना है और इसके बाद में आपको जाना है updates and securities देन आपको जाना है windows security पे देन virus and threat protection देन आपको जाना है manage setting देन आपको real time protection जो है इसको off करना है अब आप यहाँ पे देख सकते हैं जो anti malware है वो 0% CPU usage ही ले रहा है बाकी यह जरा से भी आपका CPU usage नहीं लेगा इससे क्या होगा कि आप जो भी work कर रहे हैं वो अच्छे से होगा आपका CPU पे उतना ज्यादा लोड नहीं पड़ रहा होगा क्योंकि यह क्या करता है background में जो वायरे से उनको scan करता है बट मैं आपको recommend करूँगा कि अगर आप download करें कोई file internet से या फिर कोई third party USB drive लगा रहे हैं अपने PC में तब इसको आप enable करें बाकी अगर आप game खेल रहे हैं कोई या editing कवर कर रहे हैं और आपका CPU हाई जाता है तो आप इसको off करके खेले आपको एक अच्छा performance मिलेगा आप mention कर दीजेगा मैं आपको reply दूँगा